इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं Instagram Kaise Kholte Hain, instagram chalu kaise karen और इंस्टाग्राम का अकाउंट कैसे बनाएं। अगर आप भी इंस्टाग्राम पर वीडियो डालना चाहते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर जो है रील देखना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम चालू करना काफ़ी ज़रूरी है। अगर आपको नहीं मालूम है इंस्टाग्राम कैसे चालू किया जाता है तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इंस्टाग्राम खोलने के लिए, इंस्टाग्राम चालू करने के लिए या फिर इंस्टाग्राम के अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। उसके बाद आपको इंस्टाग्राम ओपन कर लेना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको नीचे के साइड में जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है क्रिएट न्यू अकाउंट, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं आपके सामने दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, पहला मोबाइल नंबर डालने का और यहाँ पे दूसरा है ईमेल आईडी डालने का। आप मोबाइल नंबर से भी अपना इंस्टाग्राम को चालू कर सकते हैं या फिर ईमेल आईडी से भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ईमेल आईडी से अपना इंस्टा आईडी बनाना चाहता हूँ। सिंपली हम यहाँ पे sign up with email address पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पे जो भी ईमेल आईडी से आप जो है अपना इंस्टा आईडी बनाना चाहते हैं। चलिए हम यहाँ पे एक नया ईमेल आईडी डाल देते हैं। अब यहाँ पर ईमेल आईडी डालने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। सिंपली आपको कंटिन्यू क्रिएटिंग अकाउंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके ईमेल पे कोड आएगा। तो यहाँ पे हमारे दूसरे फ़ोन में ईमेल आईडी लॉगिन है। यहाँ पे हमारा जो है ओटीपी आ चुका है, कोड आ चुका है। ये वाला ओटीपी सिंपली हम यहाँ पर डाल देंगे। ओटीपी यहाँ पे डालने के बाद फिर से आपके सामने नेक्स्ट का बटन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं आपको यहाँ पे एक नया पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा। तो इंस्टाग्राम का जो भी आप पासवर्ड रखना चाहते हैं सिंपली यहाँ पे एक नया पासवर्ड बना लीजिए। तो यहाँ पे मैंने एक नया पासवर्ड बना लिया। पासवर्ड बनाने के बाद आपको नीचे के साइड में जो नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे आप दोबारा से क्लिक कर देते हैं यहाँ पे बोला जाएगा क्या आप जो है लॉगिन इन्फो को सेव करना चाहते हैं। हम यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ पूछा जाएगा, आपका जन्मदिन पूछा जाएगा। यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे जो आप महीना सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे साल सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम 1 जनवरी 2001 सेलेक्ट कर लेते हैं, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसका जो है फिर से आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं, अब यहाँ पे आपका नाम पूछा जाएगा, कौन सा नाम से आप अपना इंस्टा आईडी को बनाना चाहते हैं। सिंपली यहाँ पे हम जो है नाम डाल देते हैं रेहान, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ R E H A N और यहाँ पे स्पेस देने के बाद हम डाल देते हैं आलम, ठीक है। कुछ इस प्रकार से आप अपना नाम यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका यूज़र नेम बनाने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पे ये वाला यूज़र नेम खाली है तो ये ले लिया। अगर यहाँ पे ये नहीं लेता है तो आपको अपना हिसाब से कुछ भी यहाँ पे एक यूज़र नेम जो है बना लेना है।
चलिए हम यहाँ पे रेहान नाम से कोई एक नया यूज़र नेम बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक नया यूज़र नेम बना लिया। यह भी यूज़र नेम खाली है, ले लिया, नहीं लेता है तो यहाँ पे आप कुछ और जो है नंबर वगैरह डाल करके यूज़र नेम बना सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे I agree का बटन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको फ़ोटो लगाने के लिए बोला जाएगा, आप अपना प्रोफाइल पे कौन सा फ़ोटो लगाना चाहते हैं, एड पिक्चर पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपको चूज़ फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है और आपको अपना गैलरी से कोई भी एक फ़ोटो सेट कर लेना है अपने डीपी में, प्रोफाइल में, इंस्टा का। ये वाला फ़ोटो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपका इंस्टाग्राम का प्रोफाइल फ़ोटो लग जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा इंस्टाग्राम आईडी बन के रेडी हो गया। यहाँ पे आपको स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से स्किप पर क्लिक करना है, फिर से स्किप पर क्लिक करना है और यहाँ पे फिर से आपको स्किप पर क्लिक करना है। ऊपर के साइड में जो आपको तीर का निशान देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपका इंस्टा आईडी बन के रेडी हो गया। प्रोफाइल पे आइए और यहाँ पे आने के बाद आपको एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको नोट नो पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप अपना जो है डिटेल डाल सकते हैं। जेंडर पर क्लिक कर दीजिए, आप मेल है या फीमेल यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसका जो है आपको सेव कर लेना है और यहाँ पे जो है आप अपना बायो या फिर लिंक वगैरह यहाँ पे डाल सकते हैं। आपका इंस्टाग्राम आईडी पूरा बन के रेडी हो गया। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।